Namashkar and welcome back to HRA. आपने कई बार बड़ी कंपनीज के सीईओज और ओनर्स को ये कहते हुए बहुत बार सुना होगा कि degree doesn't matter, degree मायने नहीं रखती है, आपके पास टैलेंट होना चाहिए और आप किसी भी कंपनी में जाकर अच्छी जॉब कर सकते हैं। लेकिन सच में क्या ऐसा है? क्या सही में आप किसी भी कंपनी में केवल और केवल अपने टैलेंट के दम पर, अपनी, अपने स्किल सेट के दम पर जॉब पा सकते हैं? क्या सही में डिग्री नहीं चाहिए होती है? आज इन सब चीज़ों का हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही डिस्कस करेंगे दो और चीज़ जो कि है कंपनीज के अंदर होने वाली internal politics और दूसरा है एक्सपीरियंस। सबसे पहले बात यही कर लेते हैं कि डिग्री मैटर करती है या नहीं। तो बात ऐसी है कि आप किसी भी कंपनी में अप्लाई कर लीजिए, आपको सबसे पहली चीज़ यही पूछी जाती है कि आपके पास डिग्री कौन सी है। भले ही आप में कितना भी ज़्यादा टैलेंट है, आप उस काम को बहुत अच्छे से कर सकते हैं, लेकिन आपसे सीधा ये कह दिया जाता है कि हमें इस एक स्पेसिफिक डिग्री की ज़रूरत है। एग्जाम्पल के लिए एक प्लानिंग की जॉब लेते हैं जिसके अंदर आपको कंप्यूटर पर बैठकर अपने रॉ मटेरियल को या फिर कोई भी जो चीज़ है उसे इस तरीके से अरेंज करना होता है, इस तरीके से सीक्वेंस में लगाना होता है कि आपका जो प्रोडक्शन है वो लॉस ना ले और जो हमारी मार्केट से डिमांड आ रही है वो भी फुलफिल होती रहे। तो इसमें आप ज़रा सोच कर देखिए, क्या कहीं से कहीं तक सिर्फ ये कहना ठीक है कि केवल और केवल हमें B.tech ही चाहिए, चाहे फिर मैकेनिकल हो या इलेक्ट्रिकल हो या फिर कंप्यूटर साइंस का हो, लेकिन चाहिए सिर्फ B.tech. क्या कोई BCA या बीबीए करा हुआ व्यक्ति, कोई बीए करा हुआ इंसान उस काम को नहीं कर सकता? आप ये कैसे जज कर सकते हैं कि अगर किसी ने B.tech नहीं करी है तो वो उस काम को कर ही नहीं सकता है? आपने क्या उसे मौका देकर देखा है एक बार कि वो उस काम को कर सकता है या नहीं? बिना मौका दिए ये कह दिया जाता है कि अगर आपके पास सिर्फ और सिर्फ ये क्वालिफिकेशन है तो आप जॉब करेंगे, नहीं तो आप इंटरव्यू भी नहीं दे सकते। यहाँ पर B.tech से कोई प्रॉब्लम नहीं है, B.tech वाले भी अपनी जगह पर सही हैं, लेकिन जब बात आती है कि एक ऐसी जॉब की जिसमें कि कोई भी किसी भी क्वालिफिकेशन का व्यक्ति उस जॉब को अपने टैलेंट के हिसाब से अच्छे से कर सकता है, लेकिन वहां पर भी आप इस चीज की रिस्ट्रिक्शन लगा दें कि नहीं ये सिर्फ और सिर्फ B.tech के लिए ही है, ये कहाँ तक सही है? चलिए समझ में आता है कोई एक मशीन है उस पर कोई B.tech वाला व्यक्ति ही काम कर सकता है क्योंकि उसे इलेक्ट्रिकल की अच्छी नॉलेज है, मैकेनिकल की अच्छी नॉलेज है, वहां पर समझ में आता है कि ये काम यही कर सकता, दूसरा व्यक्ति ये काम नहीं कर सकता, तो समझ में आती है कि चलिए ये कि ये चीज इसलिए B.tech के लिए रिजर्व है। लेकिन जहां पर कोई भी किसी भी तरीके की क्वालिफिकेशन वाला व्यक्ति उस काम को अच्छे से कर सकता है तो वहां पर सिर्फ और सिर्फ B.tech की रिस्ट्रिक्शन लगा देना कहाँ तक सही है? एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए किसी कंपनी के वेयर हाउस के अंदर मैनेजमेंट की पोस्ट निकली हुई है, लेकिन वहां पर भी आप B.Tech के लिए रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं तो ये कहाँ तक सही है? मैनेजमेंट में तो मेरे हिसाब से जहाँ तक है एमबीए वाला सबसे बेस्ट रहेगा। यहाँ पर B.Tech से कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम इस चीज़ से है कि हर एक जगह पर इस चीज़ की रिस्ट्रिक्शन लगा दें कि सिर्फ और सिर्फ आप एक स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन वाले को ही लेंगे तो दूसरे व्यक्ति कहाँ जाएंगे? आप एक बार दूसरे व्यक्ति को चांस देकर तो देखिए, क्या पता वो उस B.Tech वाले से या फिर उस एक स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन वाले से अच्छा करके दिखा दे। एक बार चांस तो सबको मिलना चाहिए। ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि आप टैलेंट को देखे भी ना और सिर्फ और सिर्फ ये कह के निकाल दे कि आपके पास एक स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन नहीं है। ये कहाँ तक सही है? इसके बाद दूसरी चीज जो आती है वो है कंपनीज के अंदर होने वाली बहुत ही बड़े लेवल पर internal politics. हम लोग ये सोचते थे कि सरकारी नौकरी के अंदर ही भाई भतीजावाद चलता है कि इसने अपना चाचा लगवा दिया, भतीजा लगवा दिया, पर ये सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट कंपनीज तक ही सीमित नहीं है, बल्कि प्राइवेट कंपनीज में ये गवर्नमेंट कंपनी से भी ज़्यादा होता है। कोई भी कंपनी कोई भी पोस्ट के लिए जब बैनर निकालती है या फिर एडवर्टीजमेंट निकालती है तो वो अपनी वेबसाइट पर डालती है उसे, और हम जैसे लोग जो बाहर से कंपनी में अप्लाई कर रहे हैं वो उस कंपनी पर जाकर उसमें फिल कर देते हैं कि हम इस जॉब के लिए इंटरेस्टेड हैं, अगर जो हमारा रेज्यूमे सेलेक्ट होगा इंटरव्यू के लिए तो हमें कॉल भी आ जाएगी। लेकिन ऐसा होता ही नहीं है। किसी एक कंपनी में मान लीजिए आपने छः सात पोस्ट के लिए डाल दी अपनी रिज्यूम, तो वो अप्लाइड ही दिखाता रहेगा आपको सदा। वो आपकी ना तो रिव्यू में जाएगी और ना ही कभी सेलेक्ट होगी। क्यों? क्योंकि वहीं किसी अंदर के किसी डिपार्टमेंट के एक हेड ने कह दिया कि मेरा एक बंदा रखा जाना है, और जो दूसरे डिपार्टमेंट का हेड है वो कहेगा ठीक है सर, आपका बंदा रख लिया जाएगा। तो ये कितना बड़ा डिस्क्रिमिनेशन है जो बाहर से अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए। अगर आपको इंटरनल तौर पर ही हायरिंग करनी है तो आप एक ऑनलाइन vacancy निकाल क्यों रहे हैं? और अगर जो आप vacancy निकाल भी रहे हैं तो क्या आप ये बता नहीं सकते उसमें कि आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो चुकी है, हमने अपना एक हमने अपना एक व्यक्ति सेलेक्ट कर लिया है, जिससे कम से कम हमें ये तो एश्योरेंस हो जाएगा कि इसमें vacancy कंप्लीट हो चुकी है, फिल हो चुकी है, हम उसका इंतज़ार फिर नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पर हम vacancy अप्लाई करते हैं और वो सदा अप्लाइड ही दिखाता रहता है, वो कभी रिव्यू तक में नहीं जाता, क्योंकि इंटरनली ही किसी व्यक्ति का चयन हो चुका है। हमें ना तो इन्फॉर्म किया जाएगा कि भैया अपना कुछ और देख लो, यहाँ पर तो काम हो चुका है, और ना ही रिव्यू में कभी जाएगा। तो ये बात हो गई internal politics की। सबसे आखिरी में चीज़ आती है, लोग कहते हैं कि हमें एक्सपीरियंस्ड आदमी चाहिए, हमें दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए, तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए। अरे भैया, जब तक तुम किसी व्यक्ति को अपने यहाँ पर काम पर नहीं रखोगे या फिर कहीं भी उसे काम नहीं मिलेगा तो एक्सपीरियंस्ड कहाँ से हो जाएगा? अगर जो इसी तरीके से हर किसी ने एक्सपीरियंस्ड मांगना शुरू कर दिया तो एक दिन ऐसा भी आएगा कि सारे के सारे fresher ही बचेंगे, कोई एक्सपीरियंस रहेगा ही नहीं। आप एक बार टैलेंट को मौका देकर तो देखो, क्या पता वो अच्छा करके दिखा दे, लेकिन नहीं। और ऊपर से आजकल एक नया चीज चल रही है जिसका नाम है Internship. इसके अंदर आपको पैसे नहीं मिलते, लेकिन आपको काम एक आम काम करने वाले से ज्यादा करवा लिया जाता है। फ्री में मजदूरी आप कर रहे हैं एक तरीके से, ये मानकर चलिए। आपसे काम तो पूरा लेंगे, और ये कह देंगे कि तीन महीने तक जी हम आपको सैलरी नहीं दे सकते, लेकिन काम आपसे इतना ले लेंगे कि जितना उनका खुद का एम्प्लॉय भी नहीं करके देगा। ऊपर से ये और रिस्ट्रिक्शन लगा देते हैं कि जी हम एक साल का बॉन्ड भरवा रहे हैं आपसे, दो साल का बॉन्ड भरवा रहे हैं, पाँच साल का बॉन्ड भरवा रहे हैं, कहीं आप छोड़ करके ना भाग जाओ। ये बात कहाँ तक सही हुई? एक तो आप पैसे नहीं दे रहे, ऊपर से जब आप पैसे देने शुरू करते हैं तीन महीने के बाद देना क्या शुरू करते हैं, दस हजार रुपए से ऊपर कोई नहीं देता, कोई भी नहीं, कोई भी Internship के बाद दस हजार रुपए से ऊपर की जॉब नहीं देगा, ज्यादा से ज्यादा पंद्रह हजार कर देंगे। और तीन साल में आपको ये कह देंगे कि दस परसेंट बढ़ा देंगे या बीस परसेंट बढ़ा देंगे, तो कितना बढ़ जाएगा, पंद्रह से बीस हो जाएगा ज्यादा से ज्यादा, लेकिन तीन साल तक आप वहां फंस गए। ये चीजें बहुत ज्यादा गलत है जो कि ठीक होनी चाहिए। सबसे बड़ी समस्या यही है कि degree doesn't matter एक बहुत बड़ा झूठ है। आप किसी व्यक्ति को एक बार मौका तो देकर देखिए कि उसके अंदर वो टैलेंट है या नहीं, एक बार चांस तो देकर देखिए। बिना चांस दिए आप कैसे ये कह सकते हैं कि तुम ये काम नहीं कर पाओगे? सिर्फ और सिर्फ एक स्पेसिफिक डिग्री वाला ही इस काम को कर सकता है। कोई BCA, BBA या बहुत सी जगह तो B.Tech ये काम नहीं कर सकता, एक स्पेसिफिक डिग्री चाहिए। चलिए ये बात सही है कि एक स्पेसिफिक डिग्री, एक स्पेसिफिक फील्ड वाला काम है, एक पुल बनाने का काम एक आर्किटेक्ट ही कर सकता है, वहाँ पर BCA, BBA या B.Tech कोई अदर ब्रांच मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल नहीं कर सकता, वहाँ चीज़ें समझ में आती हैं। लेकिन जहाँ पर ओपन पूल है वहाँ पर भी आप रिस्ट्रिक्शन लगा दें तो ये बात कहाँ तक सही है? मेरे ओपिनियन में ये बात बहुत गलत है और इस चीज़ को कंपनीज को देखना चाहिए कि और भी लोगों के अंदर टैलेंट होता है, सिर्फ और सिर्फ डिग्री से कुछ नहीं होता। आज के टाइम में डिग्री लोग करते हैं, लाखों बच्चे निकलते हैं डिग्री लेकर, लेकिन कितने उस चीज़ के लिए क्वालिफाइड होते हैं, कितनों के अंदर उस चीज़ को करने का टैलेंट होता है। अगर जो सिर्फ डिग्री देखकर ही जॉब मिलने लग गई ना तो कोई फायदा नहीं होने वाला, उल्टा कंपनी डूबती चली जाएगी, क्योंकि इनएफिशिएंट स्टाफ भर लोगे आप, ना कि एक टैलेंटेड पर्सन जिसको वो काम अच्छे से आता है या फिर जिसे आप वो काम सिखाएंगे और उसकी ग्रैबिंग पावर अच्छी है। तो मेरा तो यही मानना है, बाकी आप लोगों के ऊपर है कि आप क्या सोचते हैं इस बारे में, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। इसी नोट पर इस वीडियो को एंड करते हैं। Jai Hind, Vande matram.